सो गाइज, मेरी जो यूट्यूब की अर्निंग है वो लगभग छब्बीस हज़ार के आसपास हुई है इस महीने। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैं ए टी एम से पैसे लेकर आ चुका हूँ। काउंटिंग शुरू करते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। हाय फ्रेंड्स, फिर से एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको मेरी अर्निंग्स के बारे में बताने वाला हूँ। सो पिछले महीने इक्कीस तारीख को पेमेंट रिलीज हुआ था एडसेंस से, जो कि मेरे अकाउंट में क्रेडिट हो चुका था। एडसेंस से कितना पेमेंट हमारे अकाउंट में क्रेडिट किया गया है, तो आज के वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। कितना पेमेंट आया है, बहुत सारे लोग भी इसमें पूछ रहे थे पिछला बार कि कितना पेमेंट आया है यूट्यूब से। तो पिछले बार मैं वीडियो नहीं बना पाया था कि पिछले बार मैंने सिर्फ कम्युनिटी पोस्ट किया था, जिसमें कि मुझे तेरह हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपया यूट्यूब के तरफ से हमको पेमेंट आया था, यानी कि एडसेंस के तरफ से तेरह हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपया मेरे अकाउंट में क्रेडिट हुआ था पिछले बार। जब मैं ट्रेन में था तो मैं वीडियो नहीं बना पाया था, तो इसलिए। और यहाँ पर अभी अगस्त में मेरा जो कॉलेज था दस तारीख से तेरह तारीख तक छुट्टी था। छुट्टी में मैं सोचा कि चलो घर चलते हैं और यहाँ पर आकर हम इस वीडियो को भी बना लिए। और यहाँ पर मुझे एक प्रॉब्लम था, डायरेक्ट बेनिफिट जो ट्रांसफ़र होता है एन पी सी आई से, अगर आपका अकाउंट लिंक है तो कोई भी गवर्नमेंट फंड जो होता है वो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र जिस अकाउंट में एन पी सी आई link होता है, यानी कि National Payment Corporation of India का एन पी सी आई के तहत जो भी अकाउंट नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक है और उस अकाउंट नंबर को एन पी सी आई से जोड़ा गया है, तो उस अकाउंट को मैंने बंद करा दिया था, था तो अभी उस डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र को मेरे दूसरे अकाउंट के साथ लिंक करवाना था, तो मैं आया था घर पे कि उसको लिंक करवा लेंगे। तो उसके साथ ही हमको अब पेमेंट का बात याद आ गया, तो हम भी सोचे कि चलो अब इसी के साथ में हम पेमेंट वाला भी वीडियो बना लेते हैं। कि वीडियो में आगे जाने से पहले प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना, क्योंकि वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। और पेमेंट आया है तो आज बहुत खुशी का दिन है मेरे लिए। सो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। सो चलिए फाइनली अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि यूट्यूब का कितना पेमेंट आया है। तो चलिए हम यहाँ पर आपको काउंट करके, यानी कि नोटों को गिन के दिखा देते हैं कि कितना पेमेंट आया है। तो चलिए यहाँ पर हम अब काउंटिंग शुरू करते हैं करते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस पैंतीस छत्तीस सैंतीस अड़तीस उनतालीस और ये चालीस।
धीरे धीरे पैसा मिलेगा।
सो गाइज अब आप लोग कैलकुलेशन कर सकते हो फोर्टी इंटू फाइव हंड्रेड, तो इसका आप लोग कैलकुलेशन कर लीजिएगा और देख लीजिएगा। और पेमेंट जो है टोटल लगभग ट्वेंटी फाइव थाउजेंड प्लस आया था। सो इसका यहाँ पर मैं स्क्रीनशॉट लगा दूंगा कैलकुलेशन करके। और इसको अगर हम लोग इंडियन रुपीज़ में चेंज करते हैं तो देखिए यहाँ पर मैं आपको कैलकुलेशन करके भी दिखा देता हूँ, मैं कैलकुलेट करके आप दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये जो है पाँच सौ के चालीस नोट यानी कि फोर्टी नोट है, तो यहाँ पर देख लीजिए फोर्टी इंटू फाइव हंड्रेड, तो यहाँ पर ये बीस हज़ार रुपया है। और जो कि टोटल मेरा पेमेंट बना था वो मैं आपको बताता हूँ कितना बना था। टोटल जो पेमेंट था वो थ्री हंड्रेड सिक्सटीन डॉलर बना हुआ था, यानी कि छब्बीस हज़ार एक सौ पंचानवे रुपये के आसपास मेरा जो पेमेंट बना था यूट्यूब का। और पिछला बार जो आया था तेरह हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपया पेमेंट आया था। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अभी का जो पेमेंट है twenty six thousand one hundred ninety five point six one rupee था और मैंने छः हज़ार रुपये के आसपास अकाउंट में अभी छोड़ दिया है। बीस हज़ार रुपये मैंने निकाला हुआ है और छः हज़ार अकाउंट में है। और अब इस महीने के बाद ये जो रिवेन्यू मेरा बना हुआ है, इस रिवेन्यू के बाद अगस्त की इक्कीस तारीख को मेरी जो अर्निंग है वो रिलीज हो जाएगी, जो नेक्स्ट पेमेंट बनेगी। और अभी जो है मेरे एडसेंस अकाउंट में उसका भी आप लोग यहाँ पर स्क्रीनशॉट देख लीजिए, उसमें भी ninety eight point seven one dollar बना हुआ है, जो कि अगस्त में इक्कीस तारीख को फिर रिलीज हो जाएगी। सो फ्रेंड्स यूट्यूब की अर्निंग यहाँ पर काफ़ी हाई है। और यहाँ पर अभी मेरे सब्सक्राइबर, जबकि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं सब्सक्राइबर मेरे छब्बीस सौ के आसपास हैं, लेकिन वीडियो पर व्यूज और जो उसका वॉच टाइम है वो काफ़ी अच्छा है, ऑडियंस रिटेंशन अच्छा आता है वीडियो के साथ, ऑडियंस जो है वो इंगेज ज़्यादा देर रहते हैं, इसलिए मेरा जो रिवेन्यू है वो अधिक बनता है। और कोई भी वीडियो जब हम बनाते हैं तो उस वो जो वीडियो होता है वो सर्च रिजल्ट में आने लगता है। मेरा जितना भी वीडियोज़ पे व्यू आता है वो सारे वीडियोज़ के व्यूज़ जो है वो सर्च रिजल्ट से आते हैं। अगर मेरा वीडियो सौ व्यूज, पाँच सौ व्यूज या फिर हज़ार व्यूज आता है, तो अगर सौ व्यूज आता है तो उसमें से अस्सी या नब्बे व्यूज जो होते हैं वो सर्च रिजल्ट से आते हैं। अगर पाँच सौ व्यूज आते हैं तो उस पर लगभग साढ़े तीन सौ या चार सौ व्यूज जो है वो सर्च रिजल्ट से आते हैं। और फिर अगर थाउजेंड व्यूज आता है तो उसमें लगभग लगभग साढ़े आठ सौ से नौ सौ व्यूज जो है वो सर्च रिजल्ट से आते हैं। तो सर्च रिजल्ट से आता है, इसलिए यूट्यूब मेरे वीडियोज़ को रिकमेंड करता है। ऑडियंस रिटेंशन भी आता है, वहाँ पर ऑडियंस इंगेज रहते हैं मेरे वीडियो के साथ। मैं कुछ जितना भी कंटेंट बनाता हूँ मैं उसमें हमेशा मतलब सच्चाई दिखाता हूँ और हमेशा आप लोगों को प्रूफ के साथ हर चीज़ दिखाता हूँ, इसलिए मेरे वीडियोज़ के साथ जो ऑडियंस है वो कुछ देर तक इंगेज रहती है। अगर मेरा वीडियो चार मिनट का रहता है तो लगभग वहाँ पर ऑडियंस जो है दो मिनट या फिर एक मिनट चालीस सेकेंड के आसपास ऑडियंस वहाँ पर इंगेज रहता है मेरे साथ, तो अच्छा खासा वॉच टाइम भी बनता है। एक महीना में मेरे चैनल का जो वॉच टाइम है वो लगभग छः सौ से सात सौ घंटा एक महीने में वॉच टाइम चला जाता है और व्यूज लगभग बीस हज़ार या फिर पच्चीस हज़ार के आसपास व्यूज जाता है एक महीने में, और रिवेन्यू अच्छा खासा जनरेट होता है। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं यही बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब पर सब्सक्राइबर कम हो या ज़्यादा हो, अगर आप अपने कंटेंट में अच्छा चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, अपना कंटेंट अगर प्रोवाइड कर रहे हैं तो वो गुड क्वालिटी का होना चाहिए। आप अपनी वीडियो में जब भी दिखाओ सच्चाई दिखाओ, कोई भी फेक एप्लीकेशन का कोई भी रिव्यू मत करो, कोई भी फेक एप्लीकेशन के बारे में मत बताओ। और मेरा जो टॉपिक है वो तो मैंने टेक कैटेगरी में रखा है, लेकिन मेरे चैनल पे ऑनलाइन बैंकिंग से अधिक रिलेटेड वीडियोज़ हैं। तो ऑनलाइन बैंकिंग से रिलेटेड वीडियोज़ जो है वो बहुत ज़्यादा चलते हैं। ऑनलाइन बैंकिंग से रिलेटेड बहुत लोगों का प्रॉब्लम है, तो इस टॉपिक पे जितने भी वीडियो है वो सारे सर्चेबल टॉपिक हैं, लोग सर्च कर करके देखते हैं। इसलिए मेरे वीडियोज़ के अधिकतर व्यू जो है वो सर्च रिजल्ट से आते हैं और इसलिए रिवेन्यू अच्छा खासा जनरेट हो जाता है। ग्यारह हज़ार व्यूज़ या फिर दस हज़ार व्यूज़ पे दस डॉलर ग्यारह डॉलर बन जाते हैं, इस तरह से बन जाते हैं। रिवेन्यू होता है वो अच्छा खासा जनरेट हो जाता है, यानी कि एक हज़ार व्यूज आता है तो एक डॉलर से प्लस मेरा अर्निंग होता है एक हज़ार व्यूज पे। और कभी कभी पाँच सौ व्यूज आता है तभी एक डॉलर पहुंच जाता है। तो रिवेन्यू किस वीडियो पे कितना जनरेट होता है ये कोई बता नहीं सकता है, क्योंकि यूट्यूब का जो रिवेन्यू है यानी कि एडसेंस जो हम लोगों को एडसेंस से जो अर्निंग होती है उसको कोई भी प्रॉपर नहीं बता सकता है कि कितने व्यूज़ पे कितना डॉलर मिलता है। हाँ, लेकिन लगभग लगभग वो वीडियो के कंटेंट पे, वीडियो के जो टाइटल होते हैं उस पर मैटर करता है कि आपका जो कंटेंट है वो सर्च में आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। आपके वीडियो से सर्च रिजल्ट में अगर देखे जाते हैं, आपके वीडियो सर्च रिजल्ट से आते हैं तो उस पर अच्छा खासा रिवेन्यू जनरेट होता है और यूट्यूब आपके वीडियोज़ को रिकमेंड भी करता है दूसरों के सामने। इस तरह से आप यूट्यूब पर अच्छे से काम करिए, सब्सक्राइबर कम हो या ज़्यादा। मेरे जो है छब्बीस सौ के आसपास अभी सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन अर्निंग जो है वो बहुत अच्छी खासी हो रही है। अर्निंग जो है ये अर्निंग मेरी एक महीने के बाद आई थी, यानी कि पिछले महीने में मेरा जो है वो रिवेन्यू जो है नाइन्टी सिक्स डॉलर था, इसलिए रिवेन्यू वहाँ पे एडसेंस से ट्रांसफ़र नहीं हुआ, मेरे अकाउंट में क्रेडिट नहीं हुआ, क्योंकि यूट्यूब हमेशा जो है सौ डॉलर जब पार करता है, सौ डॉलर हो जाता है तभी पेमेंट रिलीज होता है एडसेंस से। तो मेरा जो नाइन्टी सिक्स डॉलर था इसलिए एडसेंस से मेरा जो अर्निंग था वो क्रेडिट नहीं किया गया था, मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं हुआ था। लेकिन इस महीने में अचानक से थ्री हंड्रेड सिक्सटीन डॉलर हो चुका था और ये जो है लगभग दो महीने की अर्निंग जो है वो मेरे अकाउंट में क्रेडिट की गई है। वीडियो पसंद आया है लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर आप भी एक क्रिएटर हैं तो अच्छे से यूट्यूब पर वीडियो बनाइए, वीडियो बनाते रहिए, कभी भी आपको यूट्यूब को छोड़ना नहीं है। यूट्यूब पर बहुत पैसा मिल रहा है तो यूट्यूब आपको छोड़ना नहीं है, कभी भी हार नहीं मानना है। अगर आप लोग वीडियो बना रहे हैं तो वीडियो बनाते रहिए, क्योंकि मेरा भी जो पेमेंट था वो डेढ़ साल बाद आया, यानी कि लगभग दो साल होने वाला था तब मेरा पेमेंट आया था। पिछले बार मैंने यूट्यूब पर एक कम्युनिटी पोस्ट किया था अपने चैनल पर, उसको जाकर आप लोग देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने पोस्ट किया था कितना मेरा रिवेन्यू हुआ है। उस टाइम मैं वीडियो नहीं बना पाया था क्योंकि पिछला जो पेमेंट आया था उस टाइम मैं घर से भागलपुर जा रहा था, तो मैं ट्रेन में था ट्रेन में था तब मैं मुझे मैसेज आया था। तो पिछली जो अर्निंग थी मेरी वो अकाउंट में क्रेडिट की गई थी तेरह हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपया, तो उसमें से चालीस रुपया लगभग एक्सचेंज रेट कटा हुआ था। वहाँ पर एक्सचेंज होता है जब डॉलर से इंडियन रुपी में तो उसका कुछ चार्ज लगता है, तो उसमें से चालीस रुपया डिडक्ट हो गया था, यानी कि चालीस रुपया कट गया था। तो तेरह हज़ार चार सौ पैंतीस रुपया टोटल मेरे अकाउंट में क्रेडिट हुआ था। तो पिछले बार मैं वीडियो नहीं बना पाया था क्योंकि मैं घर से भागलपुर जा रहा था। मुझको लगभग दो बजे के आसपास एस एम एस आया था बैंक की तरफ से कि अकाउंट में इतना पैसा क्रेडिट कर दिया गया है। तो उस बार मैं वीडियो नहीं बना पाया, लेकिन इस बार मैं ये अवसर मिस नहीं करना चाहता था। सोचा कि आप लोगों के साथ एक वीडियो बना के शेयर किया जाए कि कितनी अर्निंग हुई है। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आए लाइक करिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियोज आप सभी को मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा है स्पेशली जरूर कमेंट बॉक्स में पिन करना। और अगर आप यूट्यूब से अर्निंग करते हैं तो आप अपनी अर्निंग भी हमको कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगर आप अर्निंग नहीं करते हैं तो आपके कितने सब्सक्राइबर हैं, आप यूट्यूब पर कितने दिनों से काम कर रहे हैं, ये हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि वीडियो काफ़ी नॉलेजफुल रहा होगा। तो अगर वीडियो नॉलेजफुल रहा है या फिर आपको कुछ भी सीखने को मिला है तो प्लीज़ लाइक करिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज आपको देखने को मिलती रहे। सो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।